देख रहे हो, दिखा रहा है। अब इसके बारे में पोस्ट पढ़ रहे हैं, थोड़ा ध्यान से सुनना। डॉक्टर विवेक बिंद्रा का पोस्ट है। खूबसूरती को महिलाओं का गहना कहा जाता है, लेकिन क्या आपने दुनिया की सबसे बदसूरत महिला के बारे में सुना है? और ये जो अभी पिक्चर आप लोग देखे हैं, ये सबसे बदसूरत महिला है। सबसे बदसूरत महिला खिताब एक वक्त मैरी वेन वीवन को मिला था। मैरी का जन्म 1874 में लंदन के न्यूहैम में हुआ था। मैरी ने आम लड़कियों की तरह ही अपना बचपन जिया था। पढ़ाई लिखाई के बाद मैरी ने नर्स के रूप में काम किया। कहा जाता है कि वो एक्रोमेगाली नाम की बीमारी से ग्रसित थी, जिसकी वजह से उनके पूरे शरीर की बनावट ही बदल गई थी। उनका चेहरा आदमियों की तरह विकसित होने लगा था और वह चेहरे पर दाढ़ी भी आने लगी थी। इसी तरह की समस्याओं की वजह से मैरी की तबीयत बिगड़ती रहती थी। मैरी की शादी के 11 साल के बाद ही उनके पति की मौत हो गई थी। पति के जाने के बाद पूरे परिवार की जिम्मेदारी मैरी के कंधों पर आ गई। इसी वजह से घर के खर्चों को चलाने के लिए मैरी को काफी संघर्ष करना पड़ा और उन्होंने बदसूरती से जुड़ी कई प्रतियोगिताओं में हिस्सा लेना शुरू कर दिया। इसी दौरान 1920 के दशक में मैरी ने सबसे बदसूरत महिला प्रतियोगिता में भाग लिया। इस प्रतियोगिता में मैरी की जीत हुई। इस प्रतियोगिता में जीतने के बाद Mary Coney Island Dreamland circus में काम करने लगी थी। असल में ऐसी महिला से ज्यादा खूबसूरत कुछ नहीं हो सकता, जो अपने परिवार की खुशियों के लिए सब कुछ करती रही। यानी 11 साल के बाद इनके पति का देहांत हो गया। इसके बाद इसके अंदर बीमारी हो गया। महिला थी, लेकिन पिक्चर देखने से लग रहा है कि यह पुरुष है, है कि नहीं? क्योंकि इसके अंदर एक अलग प्रकार की बीमारी हो गया था जो महिला को पुरुष में कन्वर्ट करने लगा था और महिला होते हुए भी दाढ़ी मूछे आने लगी थी, क्योंकि अक्सर पुरुष को दाढ़ी मूछे आता है और महिला को दाढ़ी मूछे नहीं रहता है। तो इसके अंदर आने लगा और अपने परिवार को चलाने के लिए दुनिया की सबसे बदसूरत महिला के कंपटीशन में भाग ली और ये जीत भी गई और इस तरीके से अपना जीवन यापन करने लगा। उसके बाद जीतने के बाद इसको बहुत सारा रास्ता खुल गया, सर्कस में काम करने लगी। तो कहता है ना कि हर आदमी का एक न एक दिन समय होता है। कभी ठंडी अच्छी लगती है तो कभी गर्मी अच्छी लगती है, ठंडी में गर्मी या गर्मी में ठंडी अच्छी लगती है। इसी तरीके से हर सिक्के का दो पहलू होता है, ठीक है। हर आदमी में निगेटिव पॉजिटिव होता है, किसी को निगेटिव दिखता है, किसी को पॉजिटिव दिखता है। समझ? तो कोई लड़की अगर क्रूप है या कोई लड़की अच्छी है तो कोई लड़की घमंड करती है, कोई लड़की क्रूप है तो कोई अपने आप को नीचा दिखाती है, ऐसा कोई बात नहीं है, ठीक है। इस तरह की बातें नहीं करनी है, अपने दिमाग को मजबूत करना है और गोल की तरफ फोकस करना है।